नमस्कार, ये देख लीजिए प्रश्नावली दो दशमलव तीन का नवी गणित है। एनसीईआरटी प्रश्न एक, x का क्यूब धन थ्री एक्स वर्ग धन तीन एक्स धन एक को निम्नलिखित से भाग देने पर शेषफल ज्ञात करो। शेषफल कितना होगा, इसको इससे भाग देंगे तो कितना शेषफल प्राप्त होगा इसे पूछा गया है। पूरा वीडियो देखिएगा और पिछला वीडियो का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में, उसे देख लीजिए। यहाँ पर चलिए हम लोग इसे हल करते हैं। तो हल हल माना पी एक्स पी एक्स बराबर लिख लीजिए इसको, ये बहुपद है, x का पावर तीन धन थ्री एक्स वर्ग धन तीन एक्स धन एक, ये है। अब भाजक, ये पहला ये देख लीजिए, पहला इसमें भाजक है, भाजक कितना है, भाजक माना क्यू एक्स इसको मान लेते हैं, तो इसके बराबर कितना है, एक्स धन एक, एक्स धन एक, इस प्रकार से। तो शेष फल प्रमेय से जानते हैं, शेष फल प्रमेय प्रमेय विधि से लिख लीजिएगा, शेष फल प्रमेय विधि से, जैसे कि पिछला वीडियो देख लीजिएगा, क्यू एक्स बराबर जीरो, वहां पर पी एक्स बराबर जीरो लेते हैं पिछला वीडियो में, तो यहाँ क्यू एक्स बराबर जीरो ले लीजिए और एक्स का मान निकाल लीजिए। यहाँ पर देख लीजिए क्यू एक्स बराबर एक्स धन एक है, एक्स धन एक बराबर जीरो, तो यहाँ एक्स बराबर माइनस वन होगा। इसका पक्षांतर करने पर एक्स का मान निकालना है और एक्स का मान को हमें बहुपद पी एक्स में रख देना है, ज्यों का त्यों देख लीजिए, एक्स का लिख लीजिए, एक्स का मान, एक्स का मान, एक्स का मान बहुपद, बहुपद पी एक्स में रखने पर, इस तरह से लिख लीजिए, रखने पर, तो पी, पी एक्स है तो माइनस वन हमें रखना है, एक्स का मान क्या निकला है माइनस वन, तो माइनस वन बराबर यहाँ पर देख लीजिए एक्स का पावर तीन धन थ्री एक्स का पावर दो धन तीन एक्स धन एक, इसी में एक्स के स्थान पर minus one minus one minus one रखते जाइए। देख लीजिए माइनस वन का पावर तीन धन तीन एक्स है वर्ग तो माइनस वन का वर्ग धन तीन एक्स है तो माइनस वन धन एक। इस प्रकार से बहुत ही आसानी से हल होता है। अब आगे इसको हल करेंगे, देख लीजिए बराबर होगा एक का माइनस वन का गुणा करेंगे तीन बार, माइनस वन गुणे माइनस वन करेंगे तो ये हो जाता है प्लस वन। तो आप जो है इसको देख लीजिए गुणा करके, माइनस वन गुणे माइनस वन बराबर ये प्लस होता है, फिर माइनस एक बच जाता है तो माइनस होगा, माइनस वन। यहाँ पर ये देखना है कि ये सम विषम, ये जब विषम संख्या है तो माइनस ही आएगा, तो माइनस वन, सीधी सी बात। धन तीन, यहाँ पर गुणा है गुणा, और ये सम संख्या है तो एक होगा, प्लस वन, धन माइनस थ्री होगा, तीन का माइनस से गुणा, माइनस वन से गुणा तो तीन होगा, धन एक, इस प्रकार से। अब p minus one बराबर माइनस वन धन तीन एकम तीन, और यहाँ पर माइनस थ्री होगा धन एक, इस प्रकार। यहाँ पर गुणा का चिन्ह लगाना था, ये डायरेक्ट गुणा कर दिया हूँ यहाँ, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए इसको काट दीजिए, ये कटा ये कटा, और माइनस थ्री और प्लस थ्री, इस प्रकार से p minus one बराबर जीरो होगा। इस प्रकार से बहुत ही आसानी से हल होता है। अतः लिख लीजिए, शेष फल जानना है हमें, अतः शेष फल, शेष फल जीरो होगा। शेष फल कितना होगा? जीरो होगा, इस प्रकार से। अब दूसरा पूछा, पूछ दिया है, दूसरा, दूसरा में क्या है, एक ऋण एक बटे दो, इससे भाग करने पर शेषफल कितना आता है इसको देख लीजिए। यहाँ पर हम लोग जानेंगे हल पी एक्स, उसी तरह पहला की तरह पी एक्स बराबर लिख लीजिए, एक्स का पावर तीन धन थ्री एक्स वर्ग धन तीन एक्स धन एक, इस प्रकार से। अब भाजक क्या है, यहाँ पर भाजक, भाजक क्यू एक्स बराबर क्यू एक्स बराबर एक्स माइनस एक बटे दो है, एक्स माइनस एक बटे दो। तो अब शेष फल प्रमेय विधि से शेष फल, शेष फल, शेष फल प्रमेय से लिख लीजिए, शेषफल प्रमेय से क्यू एक्स, क्यू एक्स बराबर जीरो, तो क्यू एक्स यहाँ क्या है, एक्स माइनस एक बटे दो बराबर जीरो, इस प्रकार से, और एक्स बराबर हो जाता है एक बटे दो। इस प्रकार से बहुत ही आसानी से हल होता है। अब यहाँ देखिए हम इस x के जगह में, इसके जगह में माइनस एक बटे दो रखते हैं, सॉरी एक बटे दो, तो यहाँ से हम हल करेंगे। देख लीजिए यहाँ एक बटे दो निकला है, तो p एक बटे दो, x के स्थान पर एक बटे दो बराबर एक बटे दो का घन है धन तीन कोष्टक में एक बटे दो का वर्ग है, अब धन थ्री एक्स है, यानी कि एक बटे दो और धन एक, इस प्रकार से। अब बराबर होगा अगला हल ए पी एक बटे दो बराबर एक का एक गुणित एक गुणित करेंगे एक ही होगा, और दो का दो गुणे दो गुणे दो तीन बार करेंगे, दो दूनी चार, चार दूना आठ होगा, धन तीन। अब गुणा कर दीजिए, यहाँ पर गुणा है तो एक बटे एक का वर्ग करेंगे तो एक ही होगा, दो का वर्ग चार धन तीन गुणा एक बटे दो, यहाँ पर गुणा है धन एक, इस प्रकार से देख लीजिए स्पष्ट। अब P हाफ बराबर एक बटे आठ, एक बटे आठ धन ये तीन एकम तीन बटे चार धन तीन एकम तीन बटे में दो, ये नीचे आ जाता है धन एक, सभी में बटे हैं तो एक के बटे एक कर दीजिए इस प्रकार से। अब आठ चार दो एक का एलसीएम निकाल लीजिए, इसका एलसीएम निकालने पर कितना आता है, ये आठ आता है, इसके एलसीएम निकालेंगे तो निकाल लीजिए। यहाँ पर देख लीजिए आठ चार दो एक का, ये दो से भाग कीजिए, दो चौके आठ, दो दूनी चार, दो एकम दो और एक का एक, दो दूनी चार, दो एकम दो, एक एक, इस प्रकार से एक एक प्राप्त होते तक इसको भाग करते जाइए। दो एकम दो, एक एक एक, ये हो गया। दो दूना चार, चार दूना आठ, तो आठ हुआ। अब इसका भाग इससे करेंगे तो आठ एकम आठ, एक उत्तर आता है, एक को अंश से गुणा कर दीजिए, एक एकम एक होगा। धन, अब इसका चार से भाग करेंगे, चार दूना आठ, दो आंसर आया, दो को तीन से गुणा, दो तिया छः, इसका जो है दो से भाग करेंगे, दो चौके आठ होगा, चार उत्तर आता है, चार को तीन से गुणा, चार तिया बारह, और एक अठे आठ, एक से भाग करेंगे तो एक अठे आठ, आठ उत्तर आता है, आठ को एक से गुणा करेंगे आठ ही होगा, आठ, तो बराबर होगा, जोड़ दीजिए इसको, ये बारह आठ बीस, बीस और छः छब्बीस एक सत्ताईस, सत्ताईस बटे आठ, इस प्रकार से सत्ताईस बटे आठ इसका आंसर है। लिख लीजिए उत्तर में, अतः शेषफल, अतः शेषफल, शेषफल सत्ताईस बटे आठ होगा। इस तरह से बहुत ही आसानी से हल कर सकते हैं। धन्यवाद।